इंट्रोडक्शन टू Nucleic acid, इस वीडियो में nucleic acid के बारे में बताया गया है, जैसे कि nucleic acid की खोज किसने किया, तो इसका श्रेय जाता है फ्रेडरिक मिशर को। फ्रेडरिक मिशर ने nucleic acid को सर्वप्रथम न्यूक्लिन नाम दिया था। बाद में अल्टमान ने इसके एसिडिक नेचर के कारण इसको nucleic acid कहा और कोसेल ने दो प्रकार के प्यूरिन्स और दो प्रकार के पिरिमिडीन्स को आइडेंटिफाइड किया था। प्यूरिन्स एडेनिन और ग्वानिन होते हैं, जबकि पिरिमिडीन्स साइटोसिन और थाइमिन। अगर हम देखें on the basis of types of pentose sugar, तो nucleic acid दो प्रकार के होते हैं, डीएनए और आरएनए। अगर हम chemical composition of nucleic acid की बात करें तो ये तीन चीज़ों से मिलकर के बना होता है, फास्फोरिक एसिड, पेंटोज शुगर और नाइट्रोजनस बेस। अब फास्फोरिक एसिड का फार्मूला है H three P O four और यह एसिडिक नेचर प्रोवाइड करता है nucleic acid को। इस तरीके से न्यूक्ली फास्फोरिक एसिड का स्ट्रक्चर ऊपर दिखाया गया है। उसके बाद पेंटोज शुगर ये दो प्रकार के हैं और पांच कार्बन से मिलकर के बने होते हैं। पहला है डीऑक्सीराइबोज शुगर, ये डीएनए में पाया जाता है, जबकि दूसरा है राइबोज शुगर और यह आरएनए में पाया जाता है। अगर हम नीचे देखें नाइट्रोजनस बेस के बारे में तो ये दो प्रकार के होते हैं, प्यूरिन और पिरिमिडीन्स। प्यूरिन जो होता है वो नाइन मेंबर्स होता है, यानी कि नाइन एटम्स उसमें पाए जाते हैं और डबल रिंग होता है। ये एडेनिन और ग्वानिन होते हैं, जबकि पिरिमिडीन्स सिंगल रिंग का होता है और सिक्स मेंबर्ड होता है। इसमें इसमें साइटोसिन, थाइमिन और यूरेसिल पाए जाते हैं। जो साइटोसिन होता है वो सब में पाया जाता है, जबकि थाइमिन जो होता है वो केवल डीएनए में और यूरेसिल केवल आरएनए में पाया जाता है। न्यूक्लियोसाइड और न्यूक्लियोटाइड के बारे में, तो न्यूक्लियोसाइड जो होता है वो ग्लाइकोसिडिक बांड के द्वारा जुड़ा होता है, अर्थात इसमें पेंटोज शुगर और बेस दोनों होते हैं। जब पेंटोज शुगर और बेस जुड़ते हैं तो न्यूक्लियोसाइड बनता है, और जब फास्फेट, शुगर और बेस तीनों जुड़ते हैं एस्टर बांड के द्वारा और ग्लाइकोसिडिक बांड के द्वारा, तो न्यूक्लियोटाइड का निर्माण होता है और न्यूक्लियोटाइड के मल्टीप्लिकेशन से nucleic acid का निर्माण होता है। चारगाफ्स रूल, चारगाफ का रूल ये बताता है कि ये पहली बात तो ये डबल स्टैंडर्ड डीएनए पे लागू होता है और यह बताता है कि एडेनिन की संख्या जो होती है वो थाइमिन के बराबर होती है और साइटोसिन की संख्या हमेशा ग्वानिन के बराबर होती है। अर्थात प्यूरिन्स 50 परसेंट तो पिरिमिडीन्स भी कितने परसेंट होता है, 50 परसेंट। इसके द्वारा हम कई न्यूमेरिकल सॉल्व कर सकते हैं, जैसे कि अगर केवल डबल स्टैंडर्ड डीएनए की बात करें तो हम बता सकते हैं कि यदि एडेनिन इतने परसेंट है, मान लीजिए 50 परसेंट है या 40 परसेंट है, तो अन्य तीनों का हम गणना कर सकते हैं, क्योंकि इसमें बताया गया कि adenine is equal to thymine और guanine is equal to cytosine, और एडेनिन प्लस ग्वानिन प्यूरिन्स होते हैं 50 परसेंट, थाइमिन और साइटोसिन पिरिमिडीन्स होते हैं ये भी 50 परसेंट। तो इस प्रकार से हम इसकी गणना कर सकते हैं, जैसा कि हम एक एग्जाम्पल के द्वारा रिप्रेजेंट कर सकते हैं, और यह एग्जाम्पल इस प्रकार है, जैसे कि एक डबल स्ट्रैंड डीएनए में एडेनिन की संख्या 24 परसेंट है तो ग्वानिन, साइटोसिन और थायमिन की परसेंटेज निकालना है। तो इस प्रकार से दिया गया है, थायमिन की परसेंटेज 24 परसेंट आएगी, ग्वानिन 26 परसेंट और साइटोसिन भी 26 परसेंट आएगा। अब नेक्स्ट देखते हैं Watson and Crick model of DNA. तो डीएनए और डीएनए का जो वाटसन और क्रिक मॉडल है, इसको सबसे पहले दिया था विल्किंस और फ्रैंकलिन ने। किस टेक्निक के द्वारा? एक्सरे क्रिस्टलोग्राफिक डिफ्रैक्शन टेक्निक के द्वारा। अब बाद में इसको वाटसन और क्रिक ने फुल डेवलप करके इसको डेवलप किया था। जैसा कि ये मॉडल जो दिखाया जा रहा है, ये है Watson and Crick model of DNA, जिसका डायमीटर बीस एंगस्ट्रॉन होता है और यह स्पेशली बी डीएनए को रिप्रेजेंट करता है। और इसका वन टर्न जो होता है वो 10 बेस पेयर में कंप्लीट होता है या उसकी दूरी होती है 34 एंगस्ट्रॉन और दो न्यूक्लियोटाइड के बीच की दूरी होती है तीन दशमलव चार एंगस्ट्रॉन। और इसके कुछ पॉइंट्स इस प्रकार हैं। इसमें दो स्टैंड जो होते हैं एक दूसरे के एंटी पैरेलल क्रम में जुड़े होते हैं और एडेनिन थायमिन से और ग्वानिन जो होता है साइटोसिन से हाइड्रोजन बॉन्ड के द्वारा जुड़े होते हैं। एडेनिन डबल हाइड्रोजन बॉन्ड से थायमिन से जुड़ता है, जबकि साइटोसिन ग्वानिन से ट्रिपल हाइड्रोजन बॉन्ड द्वारा जुड़ता है, जैसा कि इसमें इस प्रकार से दिखाया गया है। अब हम देख सकते हैं बी डी एन ए और जेड डी एन ए में क्या अंतर है। बी डी एन ए जो होता है वो राइट हैंड का होता है, जबकि जेड डी एन ए जो होता है वो लेफ्ट हैंड का होता है। बी डी एन ए का डायमीटर बीस एंगस्ट्रॉन होता है और जेड डी एन ए का डायमीटर अट्ठारह एंगस्ट्रॉन होता है। और बी डी एन ए जो होता है इसे यह एक टर्न कंप्लीट करता है दस बेस पेयर में, जबकि जेड डी एन ए जो होता है एक टर्न कंप्लीट करता है बारह बेस पेयर में।